जैस्री राम दोस्तों आज हम जानेंगे हन्मान जी की जन्म कैसे हुई इसके बारे में राम भक्त हन्मान को कई नामों से जाना जाता है जैसे मारती नंदन, पवन पुत्र वा संकट मोचन आदि माना जाता है कि वह भगवान सिर के इग्यारवे रुद्र अवतार थे और उनके जन्म का उलेक कई पौरानिक कथाओं में मिलता है इस कहानी में हम हन्मान जी के जन्म से जूरी ऐसी ही एक प्रचलित कथा बता रहे हैं हन्मान जी के जन्म की कथा बहुत रोचक है वे माता अंजनी और वानर राज केसरी के पुत्र थे माना जाता है कि उनका जन्म कोई साधारन सैयोग नहीं था बल्कि देवतागर, नप्षत्र और सारे भगवान के असिर्वात से पृत्री में पात का विनास करने के लिए हुआ था मानेताओं के अनुसाद माता अंजनी को यह वर्दान मिला हुआ था कि उनका होने वाला पुत्र सिव का अंस होगा इसके अलावा एक मानेता यह भी है कि जब बजरंग बली का जन्म हुआ था उसी समय रावन के घर भी एक पुत्र ने जन्म लिया था यह संयोग दुनिया में अच्छाई और बुराई का संतूलन बनाए रखने के लिए हुआ था बाप सत्युकी है जब माता अंजनी एक जंगल में बैठ कर पुत्र प्रापती के लिए भगवान सिव की पूजा कर रही थी वह हाथ जोरकर और आखे बंद करके अराध्रा में लीन थी तभी उनके सामने रखी कटोडी में एक फल आकर गिरा माता अंजनी ने जब उस फल को देखा तो उन्होंने उसे प्रसाथ समझ कर देवन कर लिया दरशर जब माता अंजनी जंगल में पूजा कर रही थी तब वहां से दूर अयोध्या में राजा दसरत भी पुत्र प्रापती के लिए सीव यग्य कर वा रहे थी इस हवन के बाद पंडित ने राजा दसरत की तीनों रानियों को फल दूए जिन्हें खाने से उन्हें फुत्र प्रापती हुई थी इन्ही फलो में से एक छोटा सा अंस एक पक्षी उठा कर ले गया जिसे उसने बाद में माता अंजनी के सामने रख दिया इस प्रकार भगवान सीव के असिरवाद से हुआ था केसरी नंदन हन्मान जी का जन जन्मान जी के सामने के सामने जी के सामने रख दिया था टाइज पर भावद में गवैं